नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल एस्टोलोजिकल गुरुजी में और हमसे जुनने के लिए हमारी चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं और साथ में ही बिल आइकन को दबाए जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके दोस्तों सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं तो प्लीज इस वीडियो को टक से लाइक कर दी और लाइक करने में आपका कुछ नहीं जाएगा तो प्लीज लाइक कर दे तो चलिए सुर करते हैं आज का उनकी वज़ज से हम किस से खुल कर बात भी नहीं कर पाते कुछ यादे ऐसी होती हैं जिनए हम सपस्थ के रहा जाती हैं भूहत कोसिस करते हैं हम खुद को बदलने की परवाची ज़े नहीं हो पाती है जू अज मैं आपको कुछ ऐसी ज़िशे बताओंगा जो आपको अंदर से मजबूत बनाएगा जो आपके अंदर एक positive energy को जन दिने में मदद करेगा जो आपसे कहेगा कि जो जो करना है वो कर मैं तेरे साथ हूँ और जब ये words हमारे कानों में परते हैं ने यार कि मैं तेरे साथ हूँ उस time जो power हमें मिलती है वह बाकी दिनों के power से हट कर होती है उ I hope ये वीडियो आपके thoughts को बदलने में थोरी मदद करेगा ये आपको mentally मजबूत करेगा तो बस चुरी रहे इस वीडियो के अंद तक तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं सबसे पहले आपने आपको proof करना छोड़ दो किसी के सामने कभी अपनी अच्छाई पेस मत करो कि मैं ऐसा हूँ मैं वैसा हूँ लोग हमेशा अपने हिसाब से हमें treat करते हैं आप कितनी भी कोसिस कर ले उन्हें अच्छा देखने की वह वही देखेंगे आप में जो उन्हें देखना है जो आपसे प्यार करते होने अपने लाख पुराई होने के बाद भी आपसे प्यार आपका लोगों को जवर्दस्ती इंप्रेस करना ये दिखाता है कि आप फालतू इंट्रेस्ट लेती हैं सम्मे जबकि खुद को ऐसा बनाओ कि आप किसी से नजरे तक ना मिलाओ और सामने वाला आप में इंट्रेस्ट लेने लगे इसके बाद है दोस्तों मुभन सबसे ज़्यादा जरूरी है अपने लाइप में सबसे बरी तफलता हासिल करने के लिए हर एक जगा से निकल जाना पौश जरूरी होता है अपने माइंड में यह बात बहुत अच्छे से बैठा लो कि इस दुनिया का दूसरा नाम परिवर्तन है अगर यह एक जगा रुकिए तो वह इसी जगा पर बरबाद होने सुरू हो जाओगे दूसरे तुने तो बढ़ी गलती हुई है किसी का दिल दुखाया है या फिर किसी ने तुम्हारा दिल दुखाया है तो बस माफी मांग करी हमाप करके आगे बरहेो अपने हर एक गलती से नए चीज़े सीखो और आगे बरते रहो इसी भी चीज में अटक जाने से दिमाग उसी में फसा रहता है फिर हम चाहकर भी नए चीजे नए कर पाते आपका मुवन करना आपको और आपके चाहने वालों को एक नया रुप दिखाता है आपका बीते दिन पुराने यादे गलती से गलती हुई गलती और किसी का असाथ छोड़ जाना यह हमारे सामने बार-बार आता है हमें रोकने के लिए बरामी से इग्नोर करके अपने लाइप पर फोकस करना है उन चीजों पर दियान देना है जो हमें खुसी देती है तब ही हम जिन्री के सकून को महसूस कर पाएंगे इसके बाद दोस्तों अपने आपको ऐसे इंसान बनाओ जो दूसरों के सकसेस इंज्वाय करे अगर आप दोसरों के सकसेस पार्टी में खुद को सामिल करोगे तो आप खुद को इस जगाँ पाओगे जहां पर आपको चारों तरफ सकसेसपूल पिपल होंगे और काम्याब लोग के बीच में रहना आपको आटोमेटिकली वह चीज़े करने के हिम्मत देता है जिसे आप करने से डरते है आप ऐसे लोग के बीच रहें जिन्होंने लाइफ में कुछ भी हासिल ना किया हो और फिर आप एक ऐसे लोग के बीच रहें जिन्होंने लाइफ में बहुत चुज़ अच्छिव की हो तो आप देखोगो कि इन दिनों के सोच में जमीन असमान का अंतर है कुछ लोग बहुत excuses बनाते हैं कि मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास वो नहीं है और कुछ जो उनके पास है उसी से काम करना सुरू कर देते हैं आप समझ गए होंगे कि मिन में से कौन success होगा इसलिए खुद को successful लोगों के बीच रखना पेह जरूरी है इसके बाद है अपने आप को किसे compare कभी मत करो होता क्या है कि अपनी गर्तेमान सिरी को किसी की गर्तेमान सिरी से match करने लगते हैं जब कि ऐसे कभी अपने पहला chapter किसी के दसवे chapter से match नहीं करना चाहिए हम तब के ज़री समस्या यही होती है कि हम बाकियों के जैसा खुद को देखने लग जाते हैं जब कि इस दुनिया में आपकी जैसे कैसी नहीं हो और आपको यह आपके जैसा नहीं है यही आपके सबसे बड़ी power है आप वो चाहती हो जो सामने वाले के पास है और क्या पता सामने वाला आपके जैसा जीने के सपने देखता हो अपने खुशी के खुश रहो आपको खुद में कोजी दुनिया नजर आने लग जाएगी दोस्तों हाई पर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में ओम नमस्ती वाय लिखे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद दोस्तों